करने के लिए सेटअप को बार बार बनाओगे? नहीं, ऑब्वियसली नहीं। आप चाहोगे कि एक बार करो और बार बार यूज़ करो। So do once use forever वाली जो फिलॉसफी है उसमें आने के लिए फंक्शंस जो हैं बहुत अहम हिस्सा यहाँ पर होते हैं। अब ये फंक्शन बनाते कैसे हैं? इनफैक्ट हमने ऑलरेडी एक बना दिया है और उसका नाम है मेन फंक्शन। और ये जो फंक्शन है यहाँ से स्टार्ट होता है हमारे सी प्लस प्लस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन। यानी कि जब भी आपने कोई प्रोग्राम बनाया वो सबसे पहले मेन को ढूंढेगा, मेन के अंदर जो लाइंस हैं उनको एग्जीक्यूट करेगा और फाइनली आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को ज़ीरो रिटर्न कर देगा। अब ये रिटर्न ज़ीरो का क्या मतलब है ये मैं बताता हूँ। रिटर्न ज़ीरो का मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए होता है कि ये जो आपका प्रोग्राम है ये बहुत ही सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुका है और बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आई है जब इसको एग्जीक्यूट किया गया। तो अब यहाँ पर आप अगर आपका प्रोग्राम अच्छे से एग्जीक्यूट नहीं होता है तो यहाँ पर आप दूसरी रिटर्न वैल्यूज़ भी दे सकते हो। और यहाँ पर क्योंकि हमारा प्रोग्राम यहाँ तक पहुँचा है तो अच्छी तरह से एग्जीक्यूट हो चुका होगा, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, रिटर्न ज़ीरो दे देते हैं। तो ये था हमारा मेन फंक्शन। अब यहाँ पर हम करेंगे क्या, हम लोग यहाँ पर एक फंक्शन बनाएंगे और मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, या मैं इसको सम लिखता हूँ। और फंक्शन बनाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, ये कौन-कौन से आर्ग्यूमेंट्स लेता है उस चीज़ को हम लोग लिखेंगे। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अभी लिखेंगे इंट ए और इंट बी, और यहाँ पर हम लिखेंगे int c is equal to a plus b, ठीक है। और सी प्लस प्लस में ये अलाउड होता है, जैसे कि पहले भी बताया था मैंने आप लोगों को। और रिटर्न सी जैसे ही आप लिखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर ये रिटर्न कर देगा आपकी वैल्यू सी। यानी ये अगर मैं यहाँ पर इंट नम वन बनाऊँ, नम टू बनाऊँ, नम टू बनाऊँ और उसके बाद मैं कहूँ सी आउट और आपसे कहूँ एंटर फर्स्ट नंबर और उसके बाद मैं यहाँ पर एंडल लिख दूँ, उसके बाद एंटर सेकंड नंबर लिखूँ और इसके बाद यहाँ पर सी इन नम वन और सी इन नम टू। कुछ इस तरह से अगर मैं लिखूँ तो नम वन और नम टू जो है मेरा उसके अंदर मैं ये वैल्यूज़ ले सकता हूँ और सी आउट फिर मैं लिख सकता हूँ द सम इज़ और उसके बाद मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ sum of num one and num two. तो नम वन और नम टू का जो सम है वो मेरा रिटर्न हो जाएगा और फाइनली प्रिंट हो जाएगा। तो चलो देखते हैं प्रोग्राम चलता है कि नहीं चलता है और फिर समझेंगे कुछ टर्मिनोलॉजीज़ को। और यहाँ पर लगता है मैंने कोई गड़बड़ करी है, क्या मैंने कोई गड़बड़ करी है? आ, नहीं, मैंने गड़बड़ नहीं करी है। यहाँ पर मुझे सेव करना है इस फाइल को और इसको रन करना है और ये चल जाएगा। ये देखो एंटर फर्स्ट नंबर मैंने टू कर दिया, एंटर सेकंड नंबर फाइव कर दिया, सम इज़ सेवन, पाँच और दो सात होता है। थोड़े बड़े नंबर्स के लिए चेक कर लेते हैं सेम प्रोग्राम को, थर्टी फोर और Thousand thousand thirty four. देखो यहाँ पर जो है हमारा काम हो चुका है। और ये एग्जीक्यूट किस तरह से हुआ ये देख लेते हैं अभी। तो क्या होता है जब भी आप इसको ये नम वन और नम टू देते हो, ये सबसे पहले तो सम को ढूंढेगा। सम को ढूँढने के बाद ये क्या करेगा, नम वन और नम टू पास कर देगा। यानी कि जो भी आपने नम वन और नम टू में डाला, जैसे मानो तीन और चार मैंने डाला, तो तीन और चार किसको सौंप देगा ये? ये ए और बी को सौंप देगा। कहेगा ए अब तुम तीन हो और बी तुम चार हो, जाओ आगे बढ़ो। ए और बी बोलेंगे अच्छा ठीक है मैं तीन हूँ, ए बोलेगा, बी बोलेगा मैं चार हूँ, क्योंकि नम वन तीन था और नम टू चार था, इसलिए मैं तीन और चार हूँ। और अब सी की वैल्यू हो जाएगी सात और रिटर्न हो जाएगा सी। और जो भी यहाँ पर रिटर्न करता है फंक्शन वैल्यू वो यहाँ पर आ जाती है, यानी कि जो मैंने सेलेक्ट किया है अभी उस चीज़ को रिप्लेस कर देती है। और इसे कहते हैं रिटर्न वैल्यू फंक्शन की, जो कि हमारे मेन के केस में क्या थी, रिटर्न ज़ीरो थी। सम के केस में क्या है, उन दोनों का जो सम है वो रिटर्न हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि आपकी ये जो sum num one num two की जगह पर वैल्यू है वो इनकी जो भी आपने रिटर्न करी है ऊपर से वो आकर लग जाएगी। तो ये था हमारा एक बहुत ही सिंपल सा फंक्शन जो कि हम लोगों ने यहाँ पर बनाया। अब यहाँ पर फंक्शन प्रोटोटाइपिंग की बात कर लेते हैं। अभी जो फंक्शन प्रोटोटाइपिंग होती है और वो उसका क्या मतलब होता है, मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहता हूँ। अगर मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से ये जो मेरा सम है इसको यहाँ पर लिख दूँ, यानी कि मेरे मेन के बाद, और इसके बाद इस प्रोग्राम को रन करने की कोशिश करूँ, तो ये देखो मैं इसको रन कर रहा हूँ। एक मिनट मैं पुराना रन कैंसिल कर देता हूँ। अब मैं इसको फ्रेशली रन करता हूँ और इसको फ्रेशली जैसे ही मैं रन कर रहा हूँ यहाँ पर देखो क्या लिख कर आ रहा है। ये कह रहा है sum was not declared in this scope. कह रहा है सम मैं जानता ही नहीं हूँ क्या होता है। लेकिन आप लोग कहेंगे कि सम जो है वो लिखा तो है मैंने यहाँ पर, इतना बड़ा फंक्शन बनाया है। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि क्या मेन को सबसे लास्ट में रखना है, क्या सम को पहले रखना है, क्या करना है। अब कभी-कभी क्या होता है कि आपके प्रोग्राम में आप जो फंक्शंस हैं उनको बाद में रखेंगे, और इसका सॉल्यूशन होता है फंक्शन प्रोटोटाइप्स। अब फंक्शन प्रोटोटाइप्स क्या करते हैं ये मैं बताता हूँ आप लोगों को। फंक्शन प्रोटोटाइपिंग क्या करता है कि बताता है पहले से कंपाइलर को कि ये फंक्शन आने वाला है, ये फंक्शन इस्तेमाल होने वाला है, ये फंक्शन ये ये वैल्यूज़ लेकर ये वैल्यू रिटर्न करेगा। और इसकी मदद से क्या होता है कि कंपाइलर पहले से तैयार हो जाता है आपके उन फंक्शंस को एग्जीक्यूट करने के लिए। अब ये जो सी लैंग्वेज थी हमारी, अगर आप लोगों में से किसी ने पढ़ी हो तो, और नहीं पढ़ी तो कोई बात नहीं, लेकिन पढ़ी है तो उसमें भी ये कॉन्सेप्ट आया था बाद में, लेकिन सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट सी प्लस प्लस में आया था। और सी प्लस प्लस ने प्रोटोटाइपिंग को एसेंशियल बनाया था। उसके बाद एन आई सी ने बोला था कि हाँ यार ये फीचर बढ़िया है, इसको यूज़ करते हैं। तो फंक्शन प्रोटोटाइप किस तरह से दिखता है ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ। और अगर आप कॉलेज स्कूल वगैरह में पढ़ते हैं तो ये क्वेश्चन बहुत आता है कि क्या होता है फंक्शन प्रोटोटाइप। तो यहाँ पर मैं सेव करूँगा और सेव करने के बाद यहाँ पर टाइप function name और उसके बाद आर्ग्यूमेंट्स। ये है हमारा फ़ंक्शन प्रोटोटाइप का सिंटेक्स, बट ये एग्जीक्यूट नहीं होगा क्योंकि एग्जीक्यूट करने के लिए आपको सच में देना पड़ेगा इसको। तो मैं लिखूंगा इंट और लिखूंगा फिर सम, सम मेरा फ़ंक्शन था। मैं कहूँगा कि ये क्या लेता है, इंट ए इंट बी लेता है, ठीक है, यानी कि दो इंटीजर नंबर्स लेता है इनपुट में। और मैं यहाँ पर लिख दूंगा इस चीज़ को इंट सम, इंट मेन और इंट नम वन नम टू, ये मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। सो अब यहाँ पर मैं इसको रन करने की कोशिश करूँगा तो ये देखो रन हो गया, थ्री और सिक्स नाइन होता है। मेरा प्रोग्राम बहुत ही सफलतापूर्वक एग्जीक्यूट हो गया। तो ये होता है फ़ंक्शन प्रोटोटाइप, जो कि बताता है कंपाइलर को कि अगर तुमने, देखो सबसे पहले क्या होगा जब आप रन करोगे इस प्रोग्राम को तो वो मेन फ़ंक्शन की तलाश में आएगा। मेन फ़ंक्शन उसको यहाँ पर मिल गया। अब जो आपका सम था वो नीचे था, लेकिन प्रोटोटाइपिंग देके आपने क्या कर दिया, आपने बोला अपने कंपाइलर को कि अगर सम नहीं भी मिलता है तब भी उसको ढूंढो, आगे मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। तो एक एश्योरिटी देता है आपका जो प्रोग्राम है सम के आगे मिलने की, ठीक है। गारंटी नहीं देता है, एश्योरिटी देता है, जस्ट कहता है कि हाँ सम आगे है। I hope समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि क्या चीज़ गलत है और क्या चीज़ एक्सेप्टेबल है। अब यहाँ पर ये एक्सेप्टेबल है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कुछ इस तरह से वापस से एक कमेंट लगा के एक्सेप्टेबल, ठीक है। अब ये बताऊंगा एक्सेप्टेबल है कि नहीं है, ये वाला जो अभी लिखा है मैंने, सेव किया मैंने, इंट सम इंट ए और उसके बाद बी, इस तरह से, ठीक है। क्या ये एक्सेप्टेबल है? नहीं, एक्सेप्टेबल नहीं है। देखो यहाँ पर ये एरर थ्रो करेगा, आपको पूरा लिखना पड़ेगा इंट ए इंट बी, ठीक है। एक और चीज़ जो एक्सेप्टेबल है वो दिखा देता हूँ अभी आपको। आपको ज़रूरी ज़रूरत नहीं है यहाँ पर ए और बी लिखने की, क्योंकि ये आपके एक्चुअल आर्ग्यूमेंट्स नहीं होते हैं, इसलिए आप सिर्फ यहाँ पर इंट इंट बी लिख दोगे तो भी आपका काम जो है वो हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको भी रन करके आप लोगों को दिखाता हूँ, और इसको मुझे जो एक्सेप्टेबल नहीं है इसको ज़रा हटा देते हैं पहले। सेव किया मैंने, रन किया प्रोग्राम, और देखो यहाँ पर फर्स्ट नंबर थ्री और फोर, और मुझे बता रहा है कि सम जो है वो है सेवन। तो यहाँ पर हम लोग जो है इस तरह से सिर्फ अगर ये बता दें कि क्या टाइप है तब भी हमारा काम जो है वो हो जाएगा। अब यहाँ पर एक सिंपल सी टर्मिनोलॉजी की बात करना चाहता हूँ, और वो ये है formal parameters, actual parameters. Formal parameters क्या होते हैं? फॉर्मल पैरामीटर्स हमारे वो पैरामीटर्स होते हैं जो कि हमने फ़ंक्शन में बनाए होते हैं, जैसे इस केस में ए और बी बनाया था। एक्चुअल पैरामीटर्स क्या होते हैं? एक्चुअल पैरामीटर्स वो होते हैं, वो वैल्यूज़ होती हैं जो कि फ़ंक्शन को पास कराई जाती हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ num one and num two are actual parameters, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको कमेंट आउट भी कर दूंगा कुछ इस तरह से और सेव कर दूंगा। ये है एक्चुअल पैरामीटर्स, और इस केस में A and B will be, will be taking values from formal parameters, sorry actual parameters, Num one and num two A and B यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फॉर्मल पैरामीटर्स। तो I hope कि फॉर्मल और एक्चुअल पैरामीटर आपको समझ में आ गया होगा। ये था फॉर्मल पैरामीटर्स। फॉर्मल पैरामीटर्स कौन से वाले पैरामीटर्स थे? फॉर्मल पैरामीटर्स हमारे वो वाले पैरामीटर्स थे जो कि हमने फंक्शन में डिफाइन किए थे जस्ट फंक्शन के अंदर इस्तेमाल करने के लिए, सिर्फ फंक्शन के अंदर हमें इस्तेमाल करना है उसको, ठीक है। ए और बी इस केस में वो मैंने सी बना के ए प्लस बी के बराबर कर दिया उसको, और उसके बाद मैंने क्या किया, इसको बड़े आराम से रिटर्न कर दिया सी को, ठीक है। तो कुछ इस तरह से भी हम लोग जो है कर सकते हैं। अब क्या फंक्शन को वैल्यू रिटर्न करने की ज़रूरत है, ये एक सवाल है और इसका जवाब है नहीं। जैसे मान लो कि आप सी आउट लिख लिख के थक गए हो, तो आप वॉइड पी नाम का एक फंक्शन बना सकते हो और वो क्या करेगा, वो आपको मान लो जी फॉर ग्रीट है, मान लो वो ग्रीट करेगा और वो सी आउट क्या करेगा, बार बार आ, लिखेगा, करेगा आपको हेलो, ठीक है, या फिर hello good morning morning. Save किया मैंने, जी को मैं कॉल करूंगा अपने मेन के अंदर, क्या रन होगा, क्या मुझे एरर मिलेगा, मुझे बताओ नीचे कमेंट में लिखकर। मैं चाहता हूं कि आप एक मोमेंट लें, पॉज करें और मुझे बताएं नीचे कमेंट में लिखकर कि क्या ये रन होगा। I hope कि आप लोगों ने इसका जवाब सही फाइंड कर लिया होगा। मैं बताता हूँ क्या होगा। अगर मैं इसको रन करूँगा तो डेफिनेटली ये एरर देगा, और ये एरर ये देगा कि जी आपका स्कोप में नहीं है और मुझे इसको इंट जी करना पड़ेगा, सॉरी वॉइड जी करना पड़ेगा, और इसके अंदर भी मुझे वॉइड देना पड़ेगा, यानी कि ये ना कुछ लेता है ना कुछ देता है, चुपचाप अपना काम करता है, ठीक है, वॉइड वॉइड। अब मैं इसको रन करूंगा तो यहाँ पर देखो enter first number three four, this is the sum is seven, hello good morning, ठीक है। तो ये जी जो है वो यहाँ पर एग्जीक्यूट हो गया। तो मैं अगर यहाँ पर बैक स्लैश एन लगा देता तो शायद ये हेलो गुड मॉर्निंग नई लाइन में आता, तो वो भी कर लेता हूँ मैं। और यहाँ पर देखो sum is ten, hello good morning. तो यहाँ पर हुआ क्या, यहाँ पर ये जो जी था इसने ना कुछ लिया ना कुछ दिया। अब ये वॉइड आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप कुछ इस तरह भी कर सकते हो इसको, सिर्फ इस तरह भी लिख दोगे तब भी काम हो जाएगा। देखो यहाँ पर आपने इस तरह से अगर प्रोटोटाइपिंग कर दी तो भी आप जो है बिल्कुल सही रहेंगे। तो वॉइड ऑप्शनल होता है लिखना सी प्लस प्लस में, यहाँ पर आप लोग इस बात को ध्यान रख सकते हैं। अब ये फॉर्मल पैरामीटर्स और एक्चुअल पैरामीटर्स आपको बता दिए मैंने क्या होते हैं। ए और बी हमारे फॉर्मल पैरामीटर्स हैं, नम वन नम टू हमारे एक्चुअल पैरामीटर्स हैं। कभी-कभी फॉर्मल पैरामीटर्स और एक्चुअल पैरामीटर्स का नाम जो है वो सेम हो जाता है। जैसे कि आप कभी-कभी ए और बी यूज़ करना चाहेंगे यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, दोनों जगह ए और बी यूज़ करना चाहेंगे, और कभी ऐसा करते हैं आप तो उसमें कुछ भी गलत नहीं है, बट ये है कि हाँ थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है। अगर मैं ए और बी कर दूँ इसको भी, मैं जस्ट आपको करके दिखाता हूँ, ए इसको बी इसको ए इसको बी, मैं वापस से रिवर्ट कर दूंगा, लेकिन बस ये दिखाना चाहता हूँ कि चलेगा फंक्शन अब भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं अलग ही रखता हूँ अपने प्रोग्राम्स में इनको, ताकि आप लोगों को समझा पाऊँ सही से। अगर मैं ए बी एक्चुअल है ए बी फॉर्मल है, दोनों ऐसे बोलूँगा तो काम नहीं चलेगा। तो मैंने यहाँ पर एक्चुअल पैरामीटर्स को अलग और फॉर्मल पैरामीटर्स को अलग दिखा दिया। सो आई होप कि फंक्शन प्रोटोटाइपिंग समझ में आ गया होगा। ये एक तरीका होता है आपका, एक बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट था सी प्लस प्लस में। जब सी में ये नहीं हुआ करता था, सी प्लस प्लस में आया था, इसको एक बहुत बड़ा एक वेट दिया गया था, बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था इस फीचर को। ये सिंपली क्या करता है कि कंपाइलर को बताता है कि क्या रिटर्न होने वाला है और क्या चीज़ जो है आप लोग देने वाले हैं फंक्शन को। और ये एक तरह से एक टेम्पलेट है, ठीक है, जो डिक्लेयर और डिफाइन करने के लिए यूज़ की जाती है एक फंक्शन को। और जब भी एक फंक्शन कॉल होता है तो यहाँ पर जो प्रॉपर आर्ग्यूमेंट्स हैं वो पास हुए हैं या नहीं हुए हैं फंक्शन में, ये चीज़ आपको की कंपाइलर जो है पता कर सकता है। सो, एक चेक करने का अच्छा मौका मिलता है कंपाइलर को, और आपका जो प्रोग्राम है वो डेफिनेटली इम्प्रूव होता है और ऑप्टिमल बनता है। सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गए होंगे फंक्शन प्रोटोटाइपिंग, फंक्शंस क्या होते हैं। आगे हम और देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। सो, अभी के लिए गाइज इस वीडियो में इतने। अगर आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया तो उसको लाइक काइंडली ज़रूर कर देना। उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो उस प्लेलिस्ट को भी जल्दी से एक्सेस ज़रूर कर लेना, और उसी के साथ साथ यहाँ क्लिक करके बुक मार्क कर लेना और यहाँ क्लिक करके सेव भी कर लेना इस प्लेलिस्ट को। Thank you so much guys for watching this video. Source code मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा and I will see you next time.